Find the Taylor polynomial for the function exponential x near x equals to zero. यहाँ पर हमें polynomial निकालना है। तो एक्सपोनेंशियल x का हमने क्वाड्रेटिक, क्यूबिक इस तरह से polynomial देख चुके हैं x इक्वल्स टू ज़ीरो के अराउंड। यहाँ पर हमने एक हायर डिग्री में polynomial निकाल लिया है। polynomial कैसे निकालते हैं वो आप अच्छी तरह से जानते हैं, मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। यानी कि एफ एक्स अप्रोक्सीमेट ही होगा एफ ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो के अराउंड निकाल रहे हैं, एफ प्राइम ज़ीरो एक्स फिर plus f double prime zero x square upon factorial two, और इसी तरह से आपका हायर टर्म्स में चलता रहेगा। एफ ज़ीरो की जो वैल्यू है वो वन आएगी, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं एफ एक्स जो है वो e raise to the power x है, जैसे ही आप ज़ीरो पुट करेंगे तो वन वैल्यू आ जाएगी। करस्पॉन्डिंग हायर टर्म्स के लिए जो डेरिवेटिव्स हैं उनकी भी वैल्यू वन होगी। तो one plus x plus one upon two, one upon three factorial, यहाँ पर ये फैक्टोरियल भी आप पुट कर सकते हैं अगर आपको समझने में डाउट है तो, यानी कि one upon zero factorial, one factorial, two factorial, three factorial, four factorial, इस तरह से आप इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। मेरा मकसद यहाँ पर ये नहीं बताना है कि इसका टेलर polynomial Approximation क्या होगा, polynomial एक्स Approximation. मेरा यहाँ पर ये बताना है कि जो एक्सपोनेंशियल एक्स का ग्राफ है, एक्चुअल ग्राफ ये आप वाइट कलर में देख पा रहे हैं जहाँ पर मैंने एरो से इंडिकेट किया है। अगर हम एक कांस्टेंट टर्म्स में अगर उस polynomial को देखते हैं तो हमें वो सिर्फ एक पॉइंट पर कट करते हुए दिखाई देता है, क्योंकि हम लोग सभी जानते हैं कि जो एक्सपोनेंशियल एक्स का ग्राफ है वो कुछ इस तरह से है और वो वाई एक्सिस को सिर्फ एक पॉइंट पर कट करता है। अगर हम लीनियर में देखते हैं तो वो एक स्लोप को रिप्रेजेंट करता है जो कि वाई एक्सिस पर जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वहाँ पर होता है। यानी कि जो लीनियर है वो आपको कुछ मोर इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ऐसी जो क्वाड्रेटिक है वो कुछ पैराबोलिक नेचर का है और उसके पाथ को थोड़ा सा फॉलो करता हुआ भी दिख रहा है। ऐसे ही थ्री डिग्री का, फोर डिग्री का और हायर डिग्री में जैसे ही जाएंगे आप तो आप देखेंगे कि जैसे जैसे आप इंक्रीज कर रहे हैं डिग्री, आपका जो अप्रोक्सीमेशन है वो एक्चुअल कर्व को फॉलो करता जा रहा है। यहाँ पर आप एक चीज़ और पाएंगे कि जैसे मैंने कांस्टेंट Approximation देखा तो उसमें एरर शुरुआत का ही इंटरवल में दिख रहा है हमें, बहुत ही नियर। जैसे लीनियर है तो लीनियर में भी हमें और थोड़ा सा जो एरर बाउंड है उसके लिए एरर थोड़ा कम दिख रहा है, यानी कि हमें इंटरवल थोड़ा लार्ज मिल रहा है। अगर हम क्वाड्रेटिक में देखते हैं तो यहाँ तक ऐसा लग रहा है कि जैसे कि वो ठीक फॉलो कर रहा है, उसके बाद एरर ज़्यादा आ रहा है। तो एक टर्म्स के बाद या एक स्पेसिफिक पॉइंट के बाद हमें ये पता चलता है कि जैसे जितने डिग्री का polynomial हम कंसीडर कर रहे हैं उसमें एरर के लिए एक बाउंड है। एरर के लिए क्या है, एक बाउंड। तो हमें taylor's theorem ये बताती है कि जो वो एरर बाउंड है, हमें एरर उससे कम रहेगा, जिसको हम आर एन एक्स से डिनोट करते हैं। पी एन एक्स तो हमारा polynomial Approximation हो जाता है और आर एन एक्स उसमें क्या हो जाता है, एरर बाउंड या एरर टर्म्स हम इसको नॉर्मली कहते हैं। तो ये हमें बता देता है कि एरर कितना रहने वाला है, उससे ज़्यादा नहीं रहेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये आता है कि अगर हमें एरर बाउंड पता है तो उसके लिए कितने डिग्री का polynomial सुटेबल रहेगा फंक्शन के लिए, क्या ये हम पता कर सकते हैं, और ये हम सीखेंगे अगली वीडियो में।